Hello everyone, welcome to Magnet Brains, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपके लिए लेकर आता है quality content without any kind of paid subscription. मैं अभिनव सिंह राठौर आज आपके सामने लेकर आया हूं एक नया वीडियो। आज हम बात करने वाले sayyid dynasty के बारे में, आज हम बात करेंगे lodi dynasty के बारे में। देखेंगे कि कौन सा ऐसा इकलौता शासक रहा है पूरे के पूरे सल्तनत एरा में जो बेचारा अकेला ही बैटलफील्ड पे मरा है और कोई भी ऐसा शासक नहीं था जो बैटलफील्ड पे जिसकी डेथ हुई हो। बात करने वाले हैं आज आप वन शॉट पूरा एडमिनिस्ट्रेशन देखने वाले हैं, और तो और आज हम ये भी देखने वाले हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट स्कॉलर्स हुए हैं पूरे delhi sultanate पीरियड में और उनकी क्या क्या इंपॉर्टेंट क्रिएशंस रही हैं। तो चलिए चालू करते हैं हम आज का वीडियो। जैसे कि आपको पता है कि लास्ट जो तुगलक डायनेस्टी थी उसके जो मसूद शाह थे वो आखिरी रूलर थे, उनको हराया था किसने? तैमूर ने। किसने हराया था उनको? तैमूर ने। तैमूर का अटैक होता है और तैमूर ने क्या करा, उनको हरा दिया। मंगोल अटैक हुआ और तैमूर ने उनको क्या करा, हरा दिया। तो जब तैमूर ने उनको जब हराया और जब तैमूर अपने एरिया में वापस जाने लगा तो उन्होंने खिज्र खां को बिठाया। किसको बिठाया? खिज्र खां को बिठाया कि भाई अब तुम जो हो मेरी साइड से कहां का एडमिनिस्ट्रेशन देखोगे, जो भी एरिया कैप्चर हुआ दिल्ली सल्तनत का आप उसका एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे। तो यहां से चालू होती है दोस्तों किसकी कहानी, sayyid dynasty की कहानी। किसकी चालू होती है? sayyid dynasty की कहानी चालू होती है। तो खिज्र खां की बात करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है किसने, तैमूर ने इसको अपॉइंट करा था अपनी जगह पे कि भाई आप जो हो आप बैठो यहाँ पे और जो है एडमिनिस्ट्रेशन सुचारू करो, कुछ पार्ट जो है टैक्स का मेरे को भेजते रहो, ठीक है। ये एकलौता शिया मुसलमान था पूरे के पूरे सल्तनत रूलर में से, यही एकलौता क्या था, शिया मुस्लिम था। बाकी सब कौन थे? सुन्नी मुस्लिम हुआ करते थे, ठीक है। अब देखते हैं इसने उपाधि क्या ली, तो सुल्तान की जगह इसने ली रायत ए आला। किस क्या ली उसने टाइटल अपने में, रैयत ए आला। तो ये एकलौता ऐसा शासक बना है जिसने सुल्तान की टाइटल नहीं लिया, मतलब जिसने क्या करा, सुल्तान का टाइटल नहीं लिया, सुल्तान की जगह क्या लिया है, तो रैयत आला लिया है, ठीक है। साथ ही साथ जो तैमूर शासक में जो तैमूर डायनेस्टी के शाहरुख हुए, ठीक है, कौन हुए? शाहरुख, उनको ये क्या करता रहा, उनको ये अपना टैक्स भेजता रहा और उनका सबॉर्डिनेशन इसने क्या करा, एक्सेप्ट करता रहा, ठीक है। तो ये बेसिकली खिज्र खां के बारे में। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्या आ जाता है आपका, ये वाला पॉइंट आ जाता है कि rather than being a sultan, सुल्तान की उपाधि ना लेके इसने क्या उपाधि ली कि रैयत आला की इसने क्या करी, टाइटल लिया। चलिए आगे देखते हैं मुबारक शाह। मुबारक शाह के बारे में जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो हमको कहां से मिलती है, तारीख ए मुबारक शाह से मिलती है, जो कि किसने, वाहिया बिन अहमद ने लिखी थी। किसने? वाहिया बिन अहमद ने क्या लिखी थी, तारीख ए मुबारक शाह। तो इतना कुछ मिलता नहीं है हमको इसके एरा के बारे में, सब सब सही चल रहा है, सही साइड चल रहा है। आगे देखते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं मोहम्मद शाह के बारे में। ये बहलोल लोधी के कंटेम्प्रेरी हुआ करते थे, समकालीन हुआ करते थे। किसके? बहलोल लोधी। बहलोल लोधी वही है जिन्होंने lodi dynasty की एस्टैब्लिशमेंट करी, जिन्होंने lodi dynasty को फाउंड करा। अब बहलोल लोधी जो थे अपने आप में बहुत ही एबल कमांडर हुआ करते थे, इनसे कहीं ना कहीं सभी डरते थे। तो उन्होंने क्या करा, बहलोल लोधी को क्या उपाधि दी, खाने खाना। अब भाई देखो, उपाधि देने से क्या होता है कि इनका शासन तो बच गया, है ना भाई। बहलोल लोधी ये सोचे कि क्या यार उसने मेरे को कुछ एक टाइटल दिया, उसने मेरा सम्मान करा है, तो मैं उस पर कैप्चर ना करूं, बाद में कभी अपन समझ लेंगे, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, मोहम्मद शाह ने क्या करा, ये बहुत ही तेज हुआ करते थे, इन्होंने अपना राजपाट सही चलाने के लिए, ठीक है, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करा sayyid dynasty ने, ठीक है, बट कहीं ना कहीं अपना शासन जरूर बचा के रखा। फाइनली आते हैं आलम शाह। आलम शाह जो थे आपके लास्ट सैयद रूलर थे और फाइनली इनको बहलोल लोधी ने हरा के क्या करा, lodi dynasty dynasty की स्टैब्लिशमेंट करी। तो अब आते बेसिकली अपन कहाँ पे, lodi dynasty पे। चलिए lodi dynasty की मैं बात करता हूं तो सुल्तान तो थे, साथ ही साथ इन्होंने बहलोल शाह गाजी का नाम लिया। क्या नाम लिया? बहलोल शाह गाजी का नाम लिया, ठीक है। अब इसने जो अपने फ्यूडल हुआ करते थे, अपने जो ये आमिर होते थे इनके, ठीक है, उनको ये किस नाम से बुलाते थे, मकसद अली। मतलब इनके बारे में ऐसा कहते हैं कि जब इनके आमिर इनके दरबार में आते थे ना, तो ये उनकी रिस्पेक्ट में बेचारे खड़े हो जाते थे, ठीक है, कि आइए जनाब बैठिए। तो मतलब कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, इनका इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। किसका? आमिरों का जो इन्फ्लुएंस है वो कहीं ना कहीं हमको बढ़ता हुआ देखने को मिलता है। भाई देखिए मकसद अली मतलब अली जो थे वो प्रॉफिट पैगंबर साहब के दामाद थे और कहीं ना कहीं उनको भी गद्दी मिली थी बाद में। तो मकसद अली मतलब जो अली का मकसद है उसको जो सही करने वाले जो आ रहे हैं, तो बेसिकली ये बहुत बड़ा नाम दे रहे हैं, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, ठीक है। जो अपने फ्यूडल या अपने आमिरों को क्या बुला रहे हैं, मकसद अली बुला रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, साथ ही साथ उनके रिस्पेक्ट में खड़े हो रहे हैं, जब तक वो बैठ नहीं रहे तब तक ये नहीं बैठ रहे, मतलब फुल औरतों वाले काम कर रहे हैं, ठीक है। खैर बोलना नहीं चाहिए, ठीक है, बट स्टिल क्या है कि कहीं ना कहीं क्या करा इन्होंने, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी इन आमिरों को या उलेमाओं को कि फाइनली इनका इन्फ्लुएंस जो था वो और बढ़ने लग गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्होंने क्या चले, बहलोल सिक्के चलाए। क्या चलाए? बहलोल सिक्के चलाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, भाई देखिए याद रखिएगा ये क्या होना है, फाउंडर हैं, ठीक है। शाह गाजी इनका क्या था, एक और नाम लिया था इन्होंने, क्या, शाह गाजी, ठीक है। और बहलोल लोधी कौन है, फाउंडर हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं सिकंदर लोधी के बारे में। सिकंदर लोधी जो थे वो थोड़े बहुत और बेटर हुआ करते थे अपने उसमें, या आप कह लीजिए कि कहीं ना कहीं इन्होंने कुछ ना कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी जरूर करा है। तो सबसे पहले बात करते हैं आगरा के बारे में। तो आगरा को स्टैब्लिश करने वाले सिकंदर लोधी ही थे और उसको कैपिटल बनाने वाले भी कौन थे, आपके सिकंदर लोधी ही थे, ठीक है। आज की डेट में आप जैसे राजस्थान जाते हैं या कुछ और स्टेट जाते हैं तो वहां पे एक यूनिट ऑफ मेजरमेंट चलता है जिसको बोलते हैं गज, ठीक है। तो वो जो गज है ना वो इन्हीं ने निकाला था। किस नाम से गज है, सिकंदरी, ठीक है। तो ये जो यूनिट है ना वो आज भी कहीं ना कहीं unofficially, it's not a standard unit, ऐसा यूनिट नहीं है, ठीक है, लैंड की, बट स्टिल कहीं ना कहीं क्या है इसको बहुत आ, बहुत अच्छी तरीके से जो है हर एक जगह पे इंप्लीमेंट भी करते हैं। और आज भी जो है क्या राजस्थान में स्पेशली गज के हिसाब से ही प्लॉट खरीदे जाते हैं, ठीक है। तो गजे सिकंदरी जो था वो बेसिकली क्या था, आपका लैंड मेजरमेंट यूनिट था जो कि इन्होंने ही इजाद करा था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्होंने क्या करी, फारसी में या पर्शियन लैंग्वेज में पोएम्स कंपोज करी और पेन नेम क्या रखा, गुलरुखी। गुलरुखी के नाम से इन्होंने क्या करा, अपनी फारसी में पोयम लिखी, पर्शियन लैंग्वेज में पोएम्स लिखी। ट्रांसलेशन ऑफ आयुर्वेदा करा इन्होंने, आयुर्वेद का ट्रांसलेशन करा किस नाम से? फरहंग ए सिकंदरी के नाम से। किस नाम से? फरहंग ए सिकंदरी। तो जब हम सिकंदर लोधी की बात करते हैं, ये और जो आपका थर्ड पॉइंट है, फर्स्ट और थर्ड पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहीं ना कहीं यहीं से जो है यही दो पॉइंट है जो कि आपके क्या उठाते हैं, एम सी क्यू उठाते हैं। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं इब्राहिम लोधी के बारे में। इब्राहिम लोधी क्या थे? ये आपके लास्ट रूलर, लास्ट लोधी और लास्ट सल्तनत, लास्ट लोधी रूलर थे और लास्ट सल्तनत रूलर थे, ठीक है। कौन थे? आपके इब्राहिम लोधी। इनके टाइम पे क्या था भाई साहब, आया बाबर, ठीक है। तो इन्होंने क्या लड़ी? पहली पानीपत की लड़ाई किसने लड़ी? इब्राहिम लोधी ने। और किसने? बाबर ने। कब लड़ी? इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस। इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को उन्होंने क्या करा कि भाई पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा और ये इकलौते ऐसे शासक हुए सल्तनत के जो कहाँ डेथ हुई, जिनकी बैटल फील्ड में डेथ हुई, ठीक है। मतलब ये चौगान खेलते हुए लाइब्रेरी से गिर के या ऐसे नहीं मरे, ठीक है, या अकाल मृत्यु हो गई या किसी ने मार दिया हो, ठीक है, असासिनेशन हो गया, ऐसा नहीं। ये कहाँ प्रॉपरली कहाँ मरे? ये अपने बैटल फील्ड पे ही मरे, ठीक है। तो लास्ट रूलर थे दिल्ली सल्तनत के और किसके? आपके lodi dynasty के। साथ ही साथ जब हम बात करते हैं बाबर के बारे में, तो बाबर को इन्वाइट करने वाले इन्हीं के चाचा थे दौलत खान लोधी। कौन थे? दौलत खान लोधी थे, इन्हीं के चाचा थे। उन्होंने क्या करा था भाई, देखिए चाचा भतीजा वाली कहानी हो गई तो कहीं ना कहीं क्या है ईर्ष्या का मामला आ जाता है, कहीं ना कहीं जेलस आ जाती है, ठीक है। तो दौलत खान लोधी थे उस टाइम पे किसके गवर्नर थे? पंजाब के गवर्नर हुआ करते थे। उन्होंने ही किसको करा? आप देखिए पंजाब, आप आज का पंजाब टोटल मत लीजिए, भाई पाकिस्तान में भी पंजाब है, वो वाला एरिया भी है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं क्या था, इन्होंने बाबर को इन्वाइट करा कि कल आप आओ, इनसे लड़ो, मैं आपको सपोर्ट दूंगा, ठीक है। साथ में राणा सांगा भी थे, कई लोग, मतलब बेसिकली क्या था, इन लोधियों को खत्म करना चाहते थे। फिर धीरे धीरे करके बाबर ने फिर सबको ही खत्म कर दिया। खैर जब हम मुगल एरा पढ़ेंगे तब हम बाबर को और डीपली पढ़ेंगे, उसके बैटल्स ऑफ इंडिया या इंडिया में जो जो उसके बैटल हुए उसको और डीपली पढ़ेंगे। खैर तो ये बेसिकली थे आपकी क्या, sayyid dynasty और lodi dynasty. अब हम बात करने वाले हैं सल्तनत के बारे में एज एन ओवरऑल। कैसा है? एज एन ओवरऑल हम बात करने वाले हैं सल्तनत के बारे में, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट की बात करते हैं, सबसे ऊपर आता था इक्ता, इक्ता के बाद आता था शिख, ठीक है, उसके बाद आता था परगना। परगना तो आज भी चलता है, परगना जो है बंगाल में आज भी चलता है, ठीक है, और ग्राम, ठीक है। जब एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो इक्ता का कौन हो गया? इक्तेदार हो गया। अब और भी नाम हमको मिले हैं अलग अलग बुक्स में, तो मुक्ति नाम मिला है, वली नाम मिला है, इक्तेदार नाम मिला है और नायब नाम मिला है। शिख की बात करते हैं तो शिखदार या शिखदार होता था, इसका क्या एडमिनिस्ट्रेटिव हेड।
परगना की बात आते हैं तो परगना में सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी होता था चौधरी। कौन होता था? चौधरी होता था। उसके बाद होता था आमिल। आमिल बेसिकली क्या करता था? रेवेन्यू कलेक्ट करने का काम करता था यहाँ से, किस कहां से, पूरे के पूरे तालुका से या पूरे के पूरे परगना से, ठीक है। उसके बाद फाइनली उससे छोटा होता था मुंसिफ। तो बेसिकली जब हम इसके तालुका के या परगना के एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो ये चीज देखने को मिलती है, but Chaudhary is the top most official, ठीक है। चौधरी क्या है आपका टॉप मोस्ट ऑफिशियल है, और आमिल जो है वो कहीं ना कहीं लैंड रेवेन्यू कनेक्ट करने का का, काम करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम की, विलेज की, तो भाई साहब मुकद्दम और खुद एक दो ऑफिशियल हुआ करते थे। ये लोग जो थे ये गांव का एडमिनिस्ट्रेशन देखा करते थे, वहां पे जो भी समस्या है, जो भी रेवेन्यू है, वहां का काम करा करते थे। चलिए आगे देखते हैं। तो ये बेसिकली क्या था आपका एडमिनिस्ट्रेशन था पूरे के पूरे उसका आ, पूरा पॉलिटिकल यूनिट ब्रेकडाउन था किसके, सल्तनत पीरियड का। अब हम देखते हैं वेरियस डिपार्टमेंट्स के बारे में। भाई हमने देखा है कि शुरू से जब हम बात करते हैं दीवाने वजारत, दीवाने आरिज, ठीक है, दीवाने कोही, दीवाने बंदगान, दीवाने इंशा, कई चीजें थी, तो कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट खुले हैं, तो उन सबको एक जगह कंसोलिडेट किया। तो दीवाने वजारत और दीवाने आरिज की बात करूं तो ये बलबन ने चालू करे थे, जैसा कि हमने पढ़ा था फाइनेंस डिपार्टमेंट और आपका मिलिट्री डिपार्टमेंट, दोनों को क्या करा इन्होंने ऑफिशियली अलग कर दिया, सेपरेट कर दिया, ठीक है। इन दोनों को क्या करा, सेपरेट कर दिया। नहीं तो पहले क्या थी, मिलिट्री ही जो थी वो कहीं ना कहीं फाइनेंस संभालती थी, कहीं ना कहीं लोगों से क्या करती थी, टैक्स कलेक्शन करती थी। बट बलबन ने क्या करा, इन दोनों को क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं दीवाने इंशा, जो आपका करस्पॉन्डिंग करस्पॉन्डेंस रखता था भाई, जो भी है ये आपका बेसिकली क्या करता था, जॉब सर्चिंग या जॉब हंटिंग वाली जो थी ये आपका काम करता था। ये कहाँ से भाई साहब, फिरोज शाह तुगलक के नाम पे हुए। दीवाने रिसाला जो है डिपार्टमेंट ऑफ अपील, जो अलाउद्दीन खिलजी की बात हो गई। दीवाने मुस्तकराज भी क्या हो गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलाउद्दीन खिलजी की बात हो गई, ठीक है। चलिए दीवाने रियासत जो था आपका कॉमर्स था, ठीक है। दीवाने कोही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो गया मोहम्मद बिन तुगलक। दीवाने बंदगान जो स्लेव्स के लिए हुआ करता था, और भाई साहब फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे सबसे ज्यादा स्लेव हुआ करते थे, डेढ़ से दो लाख स्लेव होते थे। दीवाने खैरात जो था, दीवाने खैरात चैरिटी डिपार्टमेंट होता था, और दीवाने इश्ताक जो आपका पेंशन होता था, ठीक है। तो ये सब किसने करे, आपके फिरोज शाह तुगलक ने करे। तो ये बेसिकली कुछ ऐसे डिपार्टमेंट्स थे जहां से सीधे सीधे सवाल पूछे जा सकते हैं कि ये वाला डिपार्टमेंट जो था ये किसके टाइम पे था या किसने इसको इजाद करा था या चालू करा था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, लिटरेचर की बात करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। बात करते हैं हम अलबरूनी के बारे में। अलबरूनी जो थे ये प्री सल्तनत थे, प्री सल्तनत स्कॉलर हुआ करते थे अलबरूनी, ठीक है। इन्होंने किताब कौन सी, तहकीक हिंद, या उसी को क्या बोलते हैं हम, किताब किताब फी तहकीक जो आपकी इंडियन साइंसेस पे थी, कानून ए मसूदी जो आपके एस्ट्रोनॉमी पे थी, और फाइनली जवाहर जवाहर ए जवाहिर जो आपकी मिनरलोलॉजी पे थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं आमिर खुसरो के बारे में। भाई साहब आमिर खुसरो को ऐसा बोलते हैं कि इन्होंने नौ सल्तनत शासकों का, रूलर्स का क्या देखा, टाइम देखा। मतलब ये क्या थे, देखिए दरबारी कवि की जब मैं बात करता हूं ऑफिशियली, तो ये दरबारी कवि हुआ करते थे किसके, अलाउद्दीन के। किसके हो जाया करते थे ये, अलाउद्दीन के, खिलजी, उनके दरबारी कवि हुआ करते थे। बट हाँ, इनको पूरे के पूरे नौ सल्तनत शासकों का संरक्षण प्राप्त था, ठीक है। तो सबसे ज्यादा अगर किसी ने टाइम देखा है या सबसे ज्यादा किसी ने अगर सल्तनत रूल को देखा है तो वो यही स्कॉलर है। साथ ही साथ हमने आमिर खुसरो को क्या नाम दिया है, एक्सक्यूज मी, तूतिया ए हिंद या हिंदुस्तान, ठीक है। ये हम कह के बुलाते हैं इनको, किसको, आमिर खुसरो को। That means the parrot of Hindustan, the parrot of India के नाम से। ये आमिर खुसरो ही थे जिन्होंने हिंदी चालू करी, जिन्होंने हिंदी को क्या करा, इजाद करी हिंदी की, ठीक है। तो भाई साहब हिंदी जो लैंग्वेज है ना, वो कई अलग अलग लैंग्वेज से बन के बनती है। तो ये सब चीज़ें जो है आप हिंदी की जब आप टीचर से पढ़ेंगे तब आप ज़रूर पूछिएगा कि हिंदी जो है, जो हमारी भाषा है हिंदी, वो किस मूल भाषा से बनी है। तो जो हिंदी बनाने का काम था, डेवलपमेंट का काम था, वो आमिर खुसरो साहब ने करा है। और इसीलिए जो हम है, हम उनको तूतिया ए हिंद बोलते हैं या तूतिया ए हिंदुस्तान बोला करते हैं, ठीक है, the parrot of India. तो अगर आपके सामने एक क्वेश्चन आ जाता है कि the parrot of India किसको संज्ञा दी है या तूतिया ए हिंद या तूतिया ए हिंदुस्तान किसको बोला जाता है, तो हमारे आमिर खुसरो साहब को बोला जाता है। चलिए हम बात करते हैं उनके कुछ क्रिएशंस के बारे में। लैला मजनू भाई साहब बहुत ही फेमस लव स्टोरी है। लैला मजनू जो थी वो ड्यूरिंग अलाउद्दीन कॉन्क्वेस्ट इन्होंने लिखी थी। क्या कर, जब अलाउद्दीन का नॉर्दर्न कॉन्क्वेस्ट चल रहा था उस टाइम पे इन्होंने क्या लिखी थी, लैला मजनू लिखी थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं खाजाइन उल फुतुत जो है वो उन्होंने अगेन कॉन्क्वेस्ट ऑफ अलाउद्दीन के बेस पे लिखी थी कि अलाउद्दीन ने क्या क्या कॉन्क्वेस्ट करे, क्या क्या उसमें टर्म्स रही, ठीक है। नेक्स्ट हम तुगलकनामा के बात करते हैं तो ये गियासुद्दीन तुगलक का पूरा अकाउंट था। क्या था, गियासुद्दीन तुगलक का जो रूल हुआ करता था उसमें उसने क्या करा क्या नहीं करा, तो उसका नाम क्या रखा इन्होंने, तुगलकनामा रखा। नूर सिपिर की बात करते हैं तो ये पोएटिक डिस्क्रिप्शन ऑफ अलाउद्दीन है। क्या है, बहुत ही मतलब कविता में उसका अलंकरण करके कई चीजें जो है जो बहुत ही पोएटिक डिस्क्रिप्शन दिया है किसका, अलाउद्दीन खिलजी का दिया, ठीक है। खमशा की बात करते हैं तो ये लिटरेचर भी है और साथ साथ कुछ पोयम भी है। यहीं पे इन्होंने क्या करा है, ग्रामर की बात करी है। नेक्स्ट है मिफ्ताह उल फुतूह जो है जलाउद्दीन के कॉन्क्वेस्ट की बात करी, जलालुद्दीन के कॉन्क्वेस्ट की यहाँ पे बात हुई है, ठीक है। चलिए जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो इनके लिटरली मास्टरपीस माने जाते हैं या जेम्स माने जाते हैं इनके लिटरेचर के, मालता उल अनवर, आईना ए सिकंदरी, ठीक है, हष्ट बिष्ट और शिरीन खुसरो, ठीक है। ये जो चार हैं ये इनके लिटरेचर मास्टरपीस माने जाते हैं, ठीक है। जो जो सबसे इंपॉर्टेंट है या यहीं पे क्या है सबसे मैच्योर राइटिंग देखने को मिलती है किसकी, हमें आमिर खुसरो साहब की सबसे मोस्ट मैच्योर राइटिंग देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम मिनहाज उस सिराज के बारे में। तो उन्होंने तबकात नासरी लिखी थी। क्या लिखी थी, Tabaqat Nasiri, that is the account of Iltutmish reign. मतलब इल्तुतमिश के जो पर्टिकुलर रेन था, जो टाइम फ्रेम था, उसकी जानकारी हमको कहाँ से मिलती है? तबकात नासिरी से मिलती है, जो कि उनके बेटे और इल्तुतमिश के बारे में भी उनके रिलेशन को भी क्या करता है, बहुत अच्छे से लाइट थ्रो करता है उस चीज़ पे। जियाउद्दीन बर्नी की बात करते हैं, बर्नी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तारीख फिरोज शाही इन्होंने लिखी है, जो फिरोज शाह के उसमें है, मतलब प्रेज में लिखी है। और फाइनली फतवा ए फिरोज शाही लिखी है, जो कि कहीं ना कहीं फिरोज शाह तुगलक के अगेंस्ट में है। शम्स शिराज की बात करते हैं, ये भी फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे इन्होंने तारीख ए फिरोज शाही लिखी। क्या लिखी है? तारीख ए फिरोज शाही। फिरोज शाह तुगलक के बारे में बात करते हैं, ऑटोग्राफी ऑटोबायोग्राफी क्या है? फुतूत ए फिरोज शाही, ठीक है। चलिए, इब्ने बतूता, रहला और क्या सफरनामा, सफरनामा या फिर रहला जो है इनकी किताब का नाम है। फिरदौसी की बात करते हैं, अगेन फिरदौसी भी क्या हो गए, प्री सल्तनत के हो गए, उन्होंने शाहनामा लिखी है। हमको यहाँ पे क्या मिलती है, मोहम्मद गजनी की हिस्ट्री देखने को मिलती है, पूरी मोहम्मद गजनवी की हिस्ट्री हमको क्या देखने को मिलती है शाहनामा में। अबू बकर की बात करें तो इसने चचनामा लिखी है और हमको यहाँ पे हिस्ट्री ऑफ सिंध मिलता है। क्या मिलता है? हिस्ट्री ऑफ सिंध देखने को मिलती है चचनामा में, जो कि किसने लिखी है, अबू बकर ने लिखी है। हसन निजामी की बात करते हैं, ताज उल मतीर लिखी है, जो कि इल्बरी तुर्क जितने भी थे, इल्बरी तुर्क जितने भी थे, मतलब बेसिकली इल्तुतमिश की बात हो रही है यहाँ पे, इल्बरी तुर्क की, तो उसके बारे में जो पूरी हिस्ट्री है इल्बरी तुर्क की उन्होंने लिखी है, ठीक है। फैजाबादी, फिरोजाबादी आ गए, क्वामस लिखी है इन्होंने, बुखारी आ गए जो आपकी लुबाबुल अलाब हो गई। फाइनली ईसामी, ईसामी भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पड़ जाते हैं इन सब के कंपैरिजन में, जिन्होंने क्या लिखी है, फुतूह सलातीन लिखी है फिर, ठीक है, बहमनी किंगडम के बारे में, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या थे आपके कुछ ऐसे सल्तनत के स्कॉलर्स हुए जिनकी किताबें जो थी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। अब हम बेसिकली क्या है आपके लिए लेकर आए हैं एक छोटी सी पहल आपके लिए, आपकी लाइफ आसान कराने के लिए, आपको एजुकेशन और एक्सेसिबल बनाने के लिए। अब आपको क्या करना है, यूट्यूब पे बिल्कुल जाने की जरूरत नहीं है, सीधा magnet brains dot com डालो। हम आपके लिए क्या लेकर आए, एक बहुत ही यूजर फ्रेंडली साइट लेकर आए। आप ऑलरेडी क्या टेक्नो सावी स्टूडेंट्स हो यार, आप लोग मतलब समझाने की जरूरत नहीं है, आप जैसी साइट पे आओगे ना आपको पता चल जाएगा, आप समझ ही जाओगे, but still it's just a walk through. साथ ही साथ आप क्या कर सकते हो, गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। क्या कर सकते हो, ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। तो it is just a walk through कि आपको ले जाने के लिए एक वॉक थ्रू दिया गया है यहाँ पे समझाने के लिए कि साइट कैसे काम करेगी। चलिए, जैसे ही आप, आप magnet brains dot com पे लॉगिन करोगे आपके सामने ये पूरा पेज खुलेगा, राइट। जैसे ही आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे आपको यहाँ पे वेरियस टैब्स देखने को मिल जाएंगे। भाई क्लासेस इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम है, spoken English, N T S C, olympiad, C U E T, कई सारे जो है टैब्स बने हुए हैं, ठीक है। मेरे को अगर देखना है आपको, जैसे कि मैं आपको कहाँ मिलूंगा, ओलंपियाड में मिलूंगा, कहाँ पे, नौवीं क्लास में। तो अपन ने क्या करा, ओलंपियाड के टैब पे क्लिक करा।
क्लिक करते ही क्या करना है अपने को, यहाँ पे ध्यान देना, क्लासेस है, ये क्लासेस हर एक में मिलेगी, ठीक है। ऑफकोर्स सी बात है भाई, जो बारहवीं का आप खोलोगे, जैसे मान लो आप अगर सी बी एस ई इंग्लिश खोलते हो तो यहाँ पे आपको के जी से लेके पूरी की पूरी बारहवीं तक के टैब मिलेंगे, ठीक है। तो आपको कहाँ जाना है, अब जैसे ओलंपियाड में मेरे को अगर देखना है आपको, तो क्लास नाइन्थ के टैब पे आप क्या करोगे, क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ये पूरा क्या आ जाएगा, जितने भी टीचर्स जो आपको नाइन्थ क्लास का ओलंपियाड पढ़ा रहे हैं उन सब के प्लेलिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। कुछ नहीं करना, देखो सबके नीचे वॉच now दिया हुआ है, तो वॉच now पे क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे एक नया पेज खुलेगा जो कि आपको कुछ ऐसा दिखेगा। अगेन कुछ नहीं करना, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पे पूरी की पूरी प्लेलिस्ट खुल जाएगी, ठीक है, टॉपिक वाइज। तो इस पर जैसा आपको इंडस वाली सिविलाइजेशन फिर से देखना है तो इंडस वाली पे आपने प्लस पे क्लिक करा, उस वीडियो की डिटेल आ जाएगी, कितने मिनट का वीडियो है, और सीधी सीधी लिंक आ जाएगी। जैसे ही लिंक पे करोगे तो आपको बेसिकली क्या है, यूट्यूब पे डायरेक्ट नहीं करा जाएगा, वहीं का वहीं जो है उसी पेज पे यूट्यूब प्लेयर खुल जाएगा। क्वालिटी एडजस्ट कर लो, स्पीड एडजस्ट कर लो, वॉल्यूम एडजस्ट कर लो, जो भी फंक्शनैलिटी आपको यूट्यूब प्लेयर पे देखने को मिलती थी बेसिकली वही यूट्यूब प्लेयर क्या है यहाँ है। मतलब आपको कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं है, ना ही आपको कहीं और रीडायरेक्ट करा जाएगा। तो ये बेसिकली हमारी छोटी सी पहल थी आपकी लाइफ और एक्सेसिबल बनाने के लिए, because कहीं ना कहीं एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको एक्सेसिबल बनाना बहुत ज़रूरी है। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा, और अगर आपने आज कुछ सीखा है तो please don't be selfish, keep sharing the video, keep subscribing the channel, and thank you so much for watching.